जय हिंद। तो आप सभी को प्यार भरा गुड मॉर्निंग। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज देखिए, आज है 12 जनवरी और 12 जनवरी से करंट अफेयर का जितना भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है वो सभी जो है आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे। और क्लास के लास्ट में आपसे एक प्रश्न भी पूछेंगे जो आपको 12 जनवरी से पहले जितना भी क्लास हुआ है उसी में से एक प्रश्न होगा और उस प्रश्न का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या है प्रश्न। यानी 12 जनवरी का फर्स्ट प्रश्न को देखेंगे। 2024 में यूनेस्को के छियालीसवें सत्र की अध्यक्षता कौन करेगा? ठीक है, क्या है प्रश्न कि यूनेस्को के छियालीसवें सत्र की अध्यक्षता कौन करेगा? जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया या फिर अमेरिका? तो इसका जो आंसर होगा आपको भारत होगा। क्या होगा? भारत। और अगर 2023 में पूछें कि 2023 में कौन किया था, ठीक है, 2023 में अध्यक्षता कौन किया था, तो ये आपको सऊदी अरब, सऊदी अरब, सऊदी अरब किया था, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यूनेस्को, यूनेस्को का गठन कब हुआ, तो ये आपको 1945 याद रखना है। 1945 में इसका गठन हुआ और इसका हेडक्वार्टर जो है आपको पेरिस, यानी फ्रांस के राजधानी पेरिस में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आपको पेरिस में है। उसके अलावा अगर बात करें भारत इसका अध्यक्षता आपको 1946 में संभाला। कि कब संभाला? 1946 में, यानी अध्यक्षता नहीं संभाला, ये आपको सदस्य बना 1946 में, ठीक है। और 2023 में कौन किया अध्यक्षता? अध्यक्षता कौन किया? तो ये आपको सऊदी अरब। देखिए यूनेस्को, यूनेस्को क्या होता है? यूनेस्को जो है विश्व धरोहर समिति है, ठीक है। क्या है? यूनेस्को विश्व धरोहर समिति है, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करें तो इकतालीसवां जो विश्व धरोहर समिति, विश्व धरोहर जो जगह बना है भारत का, वो है आपको शांति निकेतन। शांति निकेतन ये आपको कहाँ पड़ता है? तो ये आपको वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल में। ये जो है इकतालीसवां है। और बयालीसवां अगर हम बात करें तो कर्नाटक का होयसेल मंदिर, होयलेश्वर मंदिर आपको याद रखना है। यानी विश्व धरोहर जो जगह है इकतालीसवां, वो आपको शांति निकेतन है। और बयालीसवां जो है आपको होयलेश्वर मंदिर आपको कहाँ में पड़ता है? तो ये आपको कर्नाटक में पड़ता है। इतना बात आपको याद रखना है। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आपको पेरिस में। इसका गठन कब हुआ? तो 1945 में। और भारत इसका सदस्य कब बना? तो 1946 में, ठीक है। कब बना? 1946 में। और 2024 का सदस्यता कौन संभालेगा? छियालीसवां, तो ये आपको भारत। और पैंतालीसवां कौन संभाला है 2023 में? तो ये आपको सऊदी अरब, सऊदी अरब, ठीक है।
सऊदी सऊदी अरब। इतना बात आपको याद रखना है। उसके अलावा आपको एक यूनिसेफ है, तो यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये आपको न्यूयॉर्क है, ठीक है। कहाँ है? न्यूयॉर्क में। अब उसके बाद है सेकंड प्रश्न। सेकंड क्या है कि हाल ही में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस कितना तारीख को मनाया जाता है? दस जनवरी, नौ जनवरी, आठ या फिर चार। तो इसका जो आंसर होगा दस जनवरी। क्या होगा? दस जनवरी, यानी दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। उसके अलावा अगर हम बात करें आठ जनवरी की, तो आठ जनवरी का आपको पृथ्वी घूर्णन दिवस याद रखना है। पृथ्वी घूर्णन दिवस ये कितना तारीख को है? तो ये है आपको आठ जनवरी को, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें चार जनवरी को, तो चार जनवरी को जो है आपको ब्रेल दिवस याद रखना है। ब्रेल दिवस यानी लुइस ब्रेल दिवस कितना तारीख को? तो ये आपको चार जनवरी को, ठीक है। उसके अलावा नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, प्रवासी भारतीय दिवस कितना तारीख को है? तो ये जो है आपको नौ जनवरी को है। नौ जनवरी को क्या है आपको प्रवासी भारतीय दिवस। और एक जनवरी को क्या है? एक जनवरी को है आपको डीआरडीओ दिवस। डीआरडीओ दिवस कितना तारीख को है? एक जनवरी को। और इसका गठन कब हुआ? उन्नीस सौ अंठावन में। और छियासठवां जो है आपको स्थापना मनाया कब? एक जनवरी 2024 को, ठीक है। और डीआरडीओ का प्रमुख कौन है? तो समीर वी कामत याद रखना है। समीर वी कामत क्या है? डीआरडीओ का प्रमुख है। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। क्या होता है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। उसके अलावा आपको पाँच जनवरी को क्या है? पाँच जनवरी को है राष्ट्रीय पक्षी दिवस। राष्ट्रीय पक्षी दिवस कितना तारीख को? तो पाँच जनवरी को। उसके अलावा छः जनवरी को याद रखना है विश्व अनाथ युद्ध दिवस। विश्व अनाथ युद्ध दिवस, ठीक है। ये कितना तारीख को है? छः जनवरी को है। उसके अलावा अगर बात करें सात जनवरी को, तो महायान नव वर्ष याद रखना है। तो एक जनवरी से जितना भी आपको दिवस बताए वो सभी को है आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ से एग्जाम में प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। अब उसके बाद है थर्ड प्रश्न। थर्ड क्या है? थर्ड है आपको कि हाल ही में सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन कहाँ होगा? यानी सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन जो है कौन सा राज्य में किया जाएगा? तो थर्ड का आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र, ठीक है। क्या होगा? महाराष्ट्र होगा। और 2023 में अगर हम बात करें छब्बीसवें युवा राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो है कहाँ हुआ था? तो ये आपको कर्नाटक याद रखना है। कहाँ? कर्नाटक। यानी 2024 में सत्ताईसवें कहाँ होगा राष्ट्रीय युवा महोत्सव? तो ये आपको महाराष्ट्र में। और छब्बीसवें पूछेगा, छब्बीसवें जो 2023 में, ये आपको कर्नाटक, कर्नाटक याद रखना है। कहाँ? कर्नाटक में। और युवा जो मंत्री है कौन है? अनुराग ठाकुर। युवा मंत्री कौन है? तो अनुराग ठाकुर जी हैं। और महाराष्ट्र में और भी अगर हम बात करें तो एकनाथ शिंदे क्या हैं? आपको चीफ मिनिस्टर।
एकनाथ शिंदे हैं आपको चीफ मिनिस्टर हैं। और रमेश बैस क्या हैं आपको राज्यपाल, ठीक है। रमेश बैस क्या हैं आपको राज्यपाल। इसका गठन कब हुआ? 1 मई 1960 को इसका गठन हुआ। और 1 मई 1960 को एक और राज्य का गठन हुआ, वो है आपको गुजरात। यानी दो राज्य का गठन आपको 1 मई 1960 को हुआ। तो इतना बात आपको याद रखना है। उसके अलावा अगर हम बात करें, 48 यहाँ पे लोकसभा सीट है और 19 यहाँ पे राज्यसभा सीट है। 48 क्या हुआ? लोकसभा सीट, 19 राज्यसभा सीट और 288 याद रखना है यहाँ पे विधानसभा सीट। और आप कमेंट करके बताएंगे कि दो सौ चौरानवे विधानसभा सीट कौन से राज्य का है, दो सौ चौरानवे विधानसभा सीट कौन से राज्य का है, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। और ये भी बताना है आपको लावनी, लावनी जो नृत्य है, फोक डांस है, वो आपको कौन से राज्य का है, ये भी आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलेंगे फोर प्रश्न। फोर क्या है? हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले के हनुमानगढ़ लड्डू को जीआई टैग मिला? यानी उत्तर प्रदेश का कौन ऐसा जिला है जिसको हनुमानगढ़ लड्डू को जीआई टैग मिला है? अयोध्या, मथुरा, वाराणसी, प्रयागराज। तो देखिए फोर का आंसर होगा अयोध्या, ठीक है। क्या होगा? अयोध्या होगा। और अयोध्या में आपको राम मंदिर का उद्घाटन कितना तारीख को हो रहा है? 22 जनवरी को। 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश का भी चीफ मिनिस्टर कौन है? योगी आदित्यनाथ। और आनंदीबेन पटेल क्या हैं आपको? राज्यपाल। आनंदीबेन पटेल आपको राज्यपाल हैं। और यहाँ पे 80 आपको लोकसभा सीट है और 31 आपको राज्यसभा सीट है, 403 आपको विधानसभा सीट है, ठीक है। और 100 याद रखेंगे विधान परिषद, 100 क्या है? विधान परिषद, ठीक है। और विधानसभा, विधानसभा का सदस्यता लेने की कितना उम्र चाहिए, यानी विधानसभा का सदस्य बनने के लिए कितना उम्र चाहिए, तो ये जो है आपको 25 वर्ष याद रखना है, 25 वर्ष। और विधान परिषद के लिए आपको 30 वर्ष, ठीक है। और विधान परिषद आपको 6 राज्य में है, ठीक है। बिहार, यूपी हो गया, फिर उसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटका, और उसके बाद है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। ये 6 राज्य में आपको विधान परिषद का सदस्य सीट है, ठीक है। और, और भी जैसे 6 राज्य में है तो यानी 22 राज्य में आपको नहीं है, 6 राज्य में ही है, ठीक है। तो इतना बात आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपको फाइव। फाइव है, हाल ही में घुड़सवारी में अर्जुन पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है? यानी घुड़सवारी में अर्जुन पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है, ये आपको बताना है। देखिए घुड़सवारी में आपको घुड़सवारी, घुड़सवारी में अभी आपको एशियन गेम्स जो हुआ था चाइना के होंगजू शहर में, उसमें जो है इकतालीस साल बाद, इकतालीस साल बाद, अ, सिल्वर मेडल जीती, सिल्वर नहीं गोल्ड मेडल, ठीक है। घुड़सवारी में इकतालीस साल बाद, अ, गोल्ड मेडल आया था, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। तो इस, इस प्रश्न का ऑप्शन देख लेते हैं क्या है, पारुल चौधरी, आर वैशाली, दीक्षा डागर या फिर दिव्य कृति सिंह। तो इसका आंसर क्या होगा? दिव्य कृति सिंह होगा, जिनको अर्जुन अवार्ड मिला है।
और टोटल जो है अर्जुन अवार्ड आपको 26 लोगों को, कितना लोगों को? 26 खिलाड़ी को मिला है, 26 खिलाड़ी को, ठीक है। उसमें जो है आपको चार पाँच आपको याद रखना है जो आपको इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकता है। जैसे आपको एक नाम याद रखना है शीतल देवी, शीतल शीतल देवी, ये आपको पैरा तीरंदाजी, पैरा तीरंदाजी जो है इनको मिला है आपको अर्जुन अवार्ड, ये आपको जम्मू कश्मीर के हैं। फिर उसके बाद याद रखना है सुश्री पिंकी, सुश्री पिंकी, ये जो है आपको लॉन लॉन बॉल्स का, लॉन बॉल्स का प्लेयर हैं, है ना। फिर उसको प्राची यादव हो गया, प्राची यादव आपको पैरा केनोइंग, पैरा केनोइंग या पैरा डोंगी, पैरा केनोइंग या पैरा डोंगी से हैं। और एक नाम आपको याद रखना है मोहम्मद शमी, जो आपको क्रिकेट से, उनको आपको क्या मिला है, अर्जुन अवार्ड मिला है, ठीक है। यानी टोटल कितना प्लेयर हो गया, 26 प्लेयर, ठीक है, 26 प्लेयर, जिसमें एक क्रिकेटर कौन है आपको मोहम्मद शमी, वो भारतीय क्रिकेटर है, उनको मिला है, ठीक है। और इसमें जो है अवार्ड कितना रुपया दिया जाता है पुरस्कार, तो 15 लाख रुपया। अर्जुन पुरस्कार में कितना लाख रुपया दिया जाता है, तो 15 लाख। और यह जो है आपको उन्नीस सौ इकसठ में, 1961 से यह पुरस्कार दिया जा रहा है। और आप कमेंट करके बताएं कि दादा साहब फाल्के अवार्ड कब से दिया जा रहा है, ठीक है, यानी दादा साहब फाल्के अवार्ड कब से दिया जा रहा है, ये आपको कमेंट करके बताना है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार जो है आपको किसको दिया गया, तो ये आपको याद रखना है चिराग और सात्विक, चिराग और सात्विक की जोड़ी जो बैडमिंटन के हैं, बैडमिंटन प्लेयर हैं, उनको जो है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया। और यह जो है आपको दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार नहीं, दो हज़ार इक्कीस में राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर क्या रखा गया था, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, ठीक है, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार। और इसमें जो है आपको 25 लाख रुपया, कितना लाख रुपया, राजीव गांधी खेल रत्न में आपको 25 लाख रुपया जो है आपको दिया जाता है, ठीक है। तो इतना बात आप याद रखेंगे। अब उसके बाद है सिक्स, सिक्स क्या है, सिक्स है आपको कि हाल ही में किस राज्य के रेड आंट चटनी को जीआई टैग मिला है, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या फिर बिहार। तो इसका जो आंसर होगा आपको उड़ीसा याद रखना है। क्या याद रखना है, उड़ीसा। और उड़ीसा के और भी जो है जीआई टैग मिला है वो आपको याद रखना है, डोगरिया कोदसौल, फिर केंद्रपाड़ा रसबली और एक रायगढ़ सॉल, ये तीन जो है, ये तीन आपको जीआई टैग मिला है। चार हो गया ना, एक रेड आंट चटनी हो गया, फिर उसके बाद डोगरिया कोदसौल हो गया, केंद्रपाड़ा रसबड़ी और रायगढ़ सॉल, ये चार को आपको जीआई टैग मिला है। उसके अलावा अगर वेस्ट बंगाल में बात करें तो सुंदरबन शहद याद रखना है, सुंदरबन शहद और काला नुनिया चावल जो आपको जलपाईगुड़ी का है, जलपाईगुड़ी। उसके बाद एक कादियाल साड़ी याद रखना है, कादियाल कादियाल साड़ी को क्या मिला है? जीआई टैग मिला है, ठीक है, कादियाल साड़ी को। और उड़ीसा में अगर हम बात करें तो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं कौन? तो नवीन पटनायक, याद रखना है। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो आपको नवीन पटनायक जी हैं। और इसका गठन जो है 1 अप्रैल 1936 को हुआ। 1 अप्रैल 1936 को किसका गठन हुआ? तो ये जो है आपको उड़ीसा का। और रघुवर दास, देखिए रघुवर दास, रघुवर दास क्या हैं आपको? चीफ मिनिस्टर हैं, सॉरी ये जो है आपको राज्यपाल हैं, ठीक है। रघुवर दास क्या हैं? राज्यपाल। इससे पहले आपको प्रोफेसर गणेशी लाल थे और हाल ही में 2023 में ही आपको शायद अक्टूबर या नवंबर में प्रोफेसर गणेशी लाल हटे, उसके बाद फिर कौन बने? रघुवर दास। और आपको एक नाम बताना है कि इंद्रसेना रेड्डी नल्लू जो है कौन से राज्य के राज्यपाल बने हैं, ठीक है। इंद्रसेना रेड्डी नल्लू कौन से राज्य के राज्यपाल बने हैं, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे 21 लोकसभा सीट है, 21 लोकसभा सीट और 10 यहाँ पे क्या है राज्यसभा सीट। 21 हो गया लोकसभा सीट और 10 हो गया आपको राज्यसभा सीट। और एक सौ सैंतालीस याद रखना है यहाँ पे विधानसभा सीट है, ठीक है। विधानसभा सीट कितना है? एक सौ सैंतालीस। और यहाँ पे विधान परिषद नहीं है। सेवन है, हाल ही में आईआईटी मद्रास का नया कैंपस किस देश में खुलेगा? यानी आईआईटी मद्रास का नया कैंपस जो है किस देश में खुलेगा? जापान, मालदीव, श्रीलंका या फिर नेपाल। तो देखिए इसका आंसर होगा श्रीलंका। क्या होगा? श्रीलंका। और श्रीलंका का देखिए, श्रीलंका का दो राजधानी, एक आपको कोलंबो है और एक है आपको श्री जयवर्धनपुरा कोटे। तो कोलंबो जो है आपको व्यापारिक राजधानी है और श्री जयवर्धनपुरा कोटे जो है आपको, ये आपको प्रशासनिक राजधानी है। और भारत को श्रीलंका से जो अलग करता है उसको बोलते हैं पाक जल मरुमध्य, यानी पाक स्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे राष्ट्रपति जो हैं रानिल विक्रम सिंधे। राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति हैं आपको रानिल विक्रम सिंधे। और दिनेश गुणवर्धन है आपको श्रीलंका के कौन है? आपको प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और यहाँ पे भारत और श्रीलंका के बीच मित्र शक्ति, मित्र शक्ति क्या होता है? मित्र शक्ति एक्सरसाइज यानी अभ्यास होता है, ठीक है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है एट, एट है हाल ही में मारियो जगालो का निधन हुआ, वे कौन थे? यानी मारियो जगालो का निधन हुआ, वे कौन थे? खिलाड़ी थे, गायक, अभिनेता या फिर वास्तुकार। तो देखिए इसका जो आंसर होगा खिलाड़ी होगा। क्या होगा? ये जो है आपको फुटबॉल के खिलाड़ी थे, फुटबॉल के खिलाड़ी थे, ठीक है, फुटबॉल के खिलाड़ी थे। और ये आपको ब्राजील के थे, ब्राज़ील के खिलाड़ी थे, जिनका हाल ही में क्या हुआ है, निधन हुआ है। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें ब्राज़ील, तो जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी का 2024 में जो अध्यक्षता करेगा कौन करेगा? आपको ब्राज़ील करेगा। तो जी देखिए अब जी ट्वेंटी नहीं है, ये आपको जी ट्वेंटी वन हो गया, क्योंकि इसमें अफ्रीकन यूनियन जो है आपको शामिल हो गया, ठीक है। तो 2024 में अध्यक्षता कौन करेगा? तो आपको कौन करेगा? ब्राज़ील करेगा। और इससे पहले 2023 में कौन किया था? तो अपना प्यारा भारत किया था। और कहाँ हुआ था? तो ये आपको नई दिल्ली में, नई दिल्ली में हुआ था, ठीक है। तो इतना बात आप याद रखेंगे। अब उसके बाद है नाइन। नाइन क्या है? हाल ही में किस देश के चांगी हवाई अड्डे को विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है? यानी किस देश के चांगी हवाई अड्डे को विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है? इटली, सिंगापुर, उसके बाद है आपको स्पेन और जापान। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा? इसका जो आंसर है आपको सिंगापुर याद रखना है। क्या याद रखना है? सिंगापुर। यानी सिंगापुर के, सिंगापुर जो है आपको देश के चांगी हवाई अड्डे को विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है। अब उसके बाद है टेन, यानी आज का लास्ट प्रश्न। हाल ही में किसे रक्षा मंत्रालय में महानिदेशक नियुक्त किया गया? यानी रक्षा मंत्रालय में महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? अनीश दयाल सिंह, नीना सिंह, समीर कुमार सिन्हा या फिर मोहन यादव। तो इसका जो आंसर होगा समीर कुमार सिन्हा। कौन होगा? समीर कुमार सिन्हा जी को रक्षा मंत्रालय के महानिदेशक नियुक्त किया गया। और राजनाथ सिंह कौन है? रक्षा मंत्री हैं। राजनाथ सिंह आपको याद रखना है, रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। उसके अलावा देखिए अनीश दयाल सिंह आपको सीआरपीएफ का प्रमुख बने हैं, सीआरपीएफ। और नीना सिंह आपको सीआईएसएफ के, है ना। और मोहन यादव ये आपको मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश यानी एमपी के क्या है आपको चीफ मिनिस्टर है। एमपी के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो आपको मोहन यादव हैं, ठीक है। अब उसके बाद यह जो प्रश्न है आपको होमवर्क है, क्या है होमवर्क है, और इस प्रश्न का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे, ठीक है। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत, सभी लोगों को धन्यवाद।